फ्रेंड्स आज मैं आपके लेकर आया हूँ एक advanced structure जिसे जानना आपके लिए बेहत जरूरी है क्योंकि कई बार आपको अपने life में इस तरह के sentences बोलना होता है जहां कहते हैं कि present time में आपको कोई काम करने में मुस्किल हो रही है यानि इस वक्त आपको कोई काम करने में दिक्कत हो रही है आप उस काम को नहीं कर पा रहे हैं जैसे मुझे दोवक्त की रूटी कमाना मुस्किल है मुझे यहां रहना मुस्किल है मुझे एक गौर्मेंट चौपाना मुस्किल है मेरे लिए English सीखना मुस्किल है आफिस को संभालना मेरी लिए मुश्किल है तो आईए दिखे friends के इस तरह के sentences को कैसे बोलना है जहां आप कहते हैं कि present time में आपको कोई काम करने में मुश्किल हो रही है या वो करना आप के लिए cutting है या मुश्किल है Friends इस तरह के sentences को बोलने के लिए I am having a hard time इस तरह के लिए को बोलेंगे कैसे बोलेंगे आई इस बात को एक जांपल में बेहतर तरीके से समझें दो वक्त की रूटी कमाना मेरे लिए मुश्किल है तो इस sentence के लिए आप कहेंगे I am having a hard time earning livelihood यानि दो वक्त की रूटी कमाना मेरे लिए मुश्किल है English सीखना मेरे लिए मुश्किल है I am having a hard time learning English एक नौकरी पाना मेरे लिए मुश्किल है I am having a hard time getting a job Government job पाना मेरे लिए मुश्किल है I am having a hard time getting a government job Office जलाना मेरे लिए मुश्किल है I am having a hard time managing an office पैसा कमाना उसके लिए मुश्किल है He is having a hard time earning money ज्यादा views पाना उसके लिए मुस्किल है कि it having a hard time getting more views यानि ज्यादा views पाना उसके लिए मुस्किल है खाना पकाना मेरे लिए मुस्किल है I'm having a hard time cooking तो friends उमीद करता हूँ का आपको यह topic शांदार तरीके से समझ में आया कि जब आपको कहना हो या present time में आपको कौन सा काम करने में दिक्कत हो रही है कि आप comment box में लिखेंगे comment box में जरूर बताए मैं आपके comment का इंदिजार करूँगा फिर मिलेंगे कुछ और अच्छा lessons के साथ अब तक के लिए Bye